Money View एप से Personal Loan कैसे ले जी हाँ दोस्तों अगर आप भी Money View एप से Personal Loan लेना चाहते हैं Personal Loan अप्लाई करना चाहते हैं तो मैं आपको इस वीडियो में Money View एप से Loan लेने से लेकर उस पैसी को अपने Bank Economy ट्रांसफर करने तक का Complete Process इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ जैसा दोस्तों यह पर देख सकते हैं हम अभी Money View एप से Loan ट्राई कियें और यह पर देख सकते हैं मुझे 10,000 रुपे का Loan अप्रूव किया गया है और मैं इस Loan Amount को सिर्फ एक क्लिक में अपने Bank Account में ट्रांसफर कर सकता हम तो दोस्तों अगर आप भी Money View एप से Loan लेना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को Compete देखिएगा इस वीडियो में Money View एप से Loan अप्लाई करने का Compete Process आपको हम इस वीडियो में दिखाएंगे तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं इसे वेले वीडियो को लाइक नहीं किये हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नहीं है चैनल को सब्स्राइब कर लिजिए तो दोस्तों Money View से Loan लेने के लिए सबसे पहले Money View एपको आप अपने मोबाल में डाउनलोड करेंगे Money View लोन अप डाउनलोड करने का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कॉमेंट बॉक्स में मिल जाएगा जैसे आप इस लोन एपको डाउनलोड करके ओपन करेंगे तो इस परकार आपके सामने एंटरफेस हो जाएगा सिंपली नीचे आपको गैट स्टाड़र का ओफसन दिख रहा है आप गैट स्टाड़र पे क्लिक करेंगे जैसे ही गैट स्टाड़र ओफसन पे क्लिक करेंगे और एक एक permission को allow करते जाएंगे जैसे हैं आप सारा permission allow करदेंगे तो दोस्तों यह पर देख सकते हैं अब आपको register करना होगा register करने के लिए आपको सबसे पहले अपना еक email ID यहाँ पर देना है इसके बाद आप अपना phone number एंटर करेंगे इसके बाद आप continue option पे click करेंगे जैसे ही email id mobile number लालके continue करेंगे अब आप जो आप mobile number दिये हैं उस पे CDG ROTP जाएगा वो OTP automatic यहाँ पे verify हो जाएगा देख सकते हैं OTP आ गया है OTP detect भी हो गया है अब जैसे ही आपका OTP verify हो जाता है आपको बुछ second wait करने है अब दोस्तों देख सकते हैं loan apply करने का first step आपके समने आ गया है आपको सबसे पहले इस form में अपना basic details fill करना है तो basic digital में सबसे पहले first name आप डालेंगे as per pen के हिसाब से इसके बाद आप अपना last name fill up करेंगे इसके बाद आपको education level select करना है आपका जो भी education level है उसको select कर लेंगे इसके बाद आपको employment type select करना है क्या आप करते क्या है अगर आप एक accelerated person है तो accelerated choose करेंगे गर आप अपना काम खुद का business करते हैं तो आप self-employed choose करेंगे चलिए हम self-employed choose करते हैं इसके बाद आपको अपना monthly income fill करना है जो भी आपका मासीक आए है इसके बाद दोस्तों आपको annual family income select करना है कि सालाना आपका income कितना है जैसे कह आपको more than 3 lakh का option मिलते हैं less than 3 lakh अगर 3,00,000,000 से जादा income है तो more than 3 lakh 3,00,00,000,000 से कब income है तो less than 3 lakh इसके बाद दोस्तों आप get offer पे click करेंगे अब basic detail फिल करके जैसे get offer पे click करेंगे आप next step में आएंगे अब आपको next step में pen digits verify करना है तो आप अपना pen card का number यहाँ पे fill up करेंगे इसके बाद आप अपना date of birth फिल अप करेंगे जो आपके pen card में है इसके बाद आप अपना area का postal pin code डालेंगे इसके बाद आपको अपना gender choose करना है आप male है या female है इसके बाद आप get offer पे click करेंगे append details डालके जैसे आप get offer पे click करेंगे successfully आपका loan amount यहाँ पे 100 हो जाएगा और जो भी आपको loan अप्रूब किया जाएगा आपके document की साब से जितने loan amount के लाँ पे leasable होंगे वो loan amount आपको दिखा दिया जाएगा जैसा है आपके देख सकते हैं हमें 10,000 रुपय का loan अप्रूब किया गया है दोस्तों अगर आप first time money view app से load लेंगे तो आपको first time 5 या 10,000 रुपय कम amount का ही loan अप्रूब किया जाएगा लेकिन जैसी आप एक बर यहाँ से loan लेके loan को time पे repayment करेंगे और next time आप यहाँ से loan apply करेंगे तो आपको यहाँ से up to 10,000 रुपय चक का loan मिल जाएगा तो जैसे आपे देख सकते हैं 10,000 रुपय का loan अप्रूब किया गया है अब इस loan को हम लेना चाहते हैं अब इस loan को लेने के लिए सबसे फिल आप term select करेंगे कि आप कितने month के लिए इस loan को लेना चाहते हैं जैसे कि हमें 2 term दिया गया है एक 4 month और एक 6 month हम चाहते हैं तो 4 month या फिल 6 month के लिए इस loan को ले सकते हैं देख सकते हैं उसी सबसे हमें EMI दिखा दिया गया अगर हम 6 month के लिए लेते हैं तो 10,000 रुपय के loan में 846 रुपय पर month EMI देने होंगे और अगर 4 month के लिए लेते हैं तो हमें यहाँ पर 2690 रुपय EMI देने होंगे अब यहाँ पर आपको processing fees भी बता दिया गया है 10,000 रुपय के loan में 826 रुपय हमें processing fee देना होगा तो चलिए हम 10,000 रुपय का loan apply करते हैं 6 month के लिए रहने देते हैं अब इसके बाद आपको confirm and proceed option देकर आप confirm and proceed option पर क्लिक करेंगे जैसे ही confirm and proceed option पर क्लिक करेंगे दोस्तों अब यहाँ पर बताए क्या है कि आपको 4 step यहाँ पर complete करने होंगे basic information fill करना है KYC verification करना है EMI auto debit setup करना है इसके बाद loan agreement आपको sign करना है तो let's go to button पर क्लिक करें अब देख सकते हैं basic information fill up करने का form आ गया है basic information में आप अपना father name fill करेंगे mother name fill करेंगे इसके बाद दोस्तों यह पर पूछा गया है where do you live तो यह पर आपको दोफसें दिख रहा है एक hour one house और एक rented house तो अगर आपका घर अपना है बात करेंगे तो जो भी आपका suitable language है उसको चूज करेंगे इसके बाद continue option पर क्लिक करेंगे अब देख सकते हैं basic detail fill करके जैसे हम continue किये हैं अब हमें यहाँ पर अपना business details देना है जैसे हम self-employed select किये हैं तो हमें business details देना है अगर आप salary person चूज करेंगे तो आपको company details देना होगा तो चली हम यहाँ पर business details fill करते हैं तो business details में सबसे पहले business name जो भी business आप करते हैं registered address जहाँ पर आप business करते हैं pin code जहाँ पर आप business को करते हैं उसरीया का postal pin code annual turnover यानि कितना सालाना turnover होता है कितने रुपिय का उसको चूज करें registration type चूज करें nature of business select करें अब business details fill करके जैसे continue करेंगे अब आपको क्यवासी verification करना है तो क्यवासी verification करने के लिए दो option आपको दिख रहा है paperless eqyc और dg locker eqyc तो चली हम paperless eqyc को select करेंगे अब दूस्तों जैसा paperless eqyc को चूज करेंगे अब आपको आधार details enter करना है तो आप अपना आधार card का number डालेंगे same capture code को capture box में डालेंगे इसके बद नीचे आपको send otp का option दिख रहा है send otp option पे click करेंगे अब जैसे send otp पे click करेंगे आपके आधार link mobile पे otp जाएगा इसके बद continue करेंगे अब आधार link mobile डालके जैसे ही continue करेंगे दोस्तों आपके देख सकते हैं आपका क्यवाशी successful verified हो जाएगा और आपका आधार card का complete details यहाँ पे show हो जाएगा तो simple है आप सभी details चेक करेंगे इसके बद आप नीचे confirm option पे click करेंगे अब आधार क्यवाशी complete करने के बाद आपको अपना एक live selfie यहाँ पे capture करना होगा तो दोस्तों यह पे देख सकते हैं selfie capture करने के लिए आपको simply tag selfie पे click करना है आपका prone camera open हो जाएगा simply selfie को capture करेंगे इसके बद आप submit documents पे click करेंगे अब जैसे दोस्तों आप selfie को भी upload कर देंगे आपका क्यवाशी का process complete हो जाएगा अब आपको यह पे अपना income verify करना है तो income verify करने के लापको यह पे option मिलता है select bank business income account अब जैसे आप select bank business account पे click करेंगे आपके समने सभी बैंकों का list आ जाएगा तो जिस bank में आपका account है और जिसमें आप पैसो का lendin करते हैं उस bank name को select करेंगे अब bank name select करने के बाद आपको अपना bank statement upload करना होगा आपको यह पे maximum 3 month का bank statement upload करना है तो bank statement upload करने के लापको दो option मिल जाएगा आप net banking की तुरू bank statement upload कर सकते हैं या फिर दोस्तों अगर आपके पास bank statement का physical copy है PDF format में तो उसको भी आप upload कर सकते हैं तो चलिए हम net banking के तुरू करेंगे तो हम net banking को select करते हैं यह पे दोस्तों देख सकते हैं जैसे हम net banking को choose की है अब हमें net banking का details देना होगा तो फिर से हमें bank name choose करना है अपना net banking का username देना है पासवर देना है तो चलिए हम अपने net banking के details से login करके bank instrument को upload कर देते हैं और आगे का जो process है वो आपको हम दिखाते हैं तो यह पे देख सकते हैं net banking login करके bank instrument को upload कर दी हैं अब हमें यहाँ पे कुछ second wait करना है अब दोस्तों देख सकते हैं successfully bank instrument मेरा upload हो गया है अब हमें bank information आपे फिर से देना है दोस्तों आपे देख सकते हैं आपे बताए गया है कि अब आप जो bank information देंगे उसी account में आपका loan amount credit किया जाएगा और साथ ही उसी bank account में आपको email इड़ी setup करना होगा तो सबसे पहले bank name select करेंगे bank account number डालेंगे account number को दोबरा confirm करेंगे bank का FC code डालेंगे इसके बाद verify now पे click करेंगे अब जैसे bank details submit कर देंगे आपका loan application successfully submit हो जाएगा देख सकते हैं आपे बताया गया है your loan application is submitted तो दोस्तों मेरा loan application submit हो गया है तो दोस्तों यह पे देख सकते हैं मेरा loan application successfully approved हो गया है document भी verification हो गया है अब हमें यह पे और तीन step complete करने होंगे पहले हमें अपने bank account में amended setup करना है इसके बाद loan agreement को sign करना है loan agreement side करने के बाद successfully loan amount bank में credit कर दिया जाएगा तो amended setup करने के लिए आपको enable now button पे क्लिक करना है अब देख सकते हैं आपको अपने bank account में amended registration करने के लिए दो option मिलेगा एक ATM debit card के तुरू आप अपने bank details को verified कर सकते हैं और amended registration कर सकते हैं अगर आप net banking use करते हैं तो आप net banking के तुरू भी अपने bank account में amended registration कर सकते हैं तो चैले हम net banking के तुरू ही करेंगे तो हम net banking को select करते हैं और अपने net banking के details अपने bank account में amended registration कर लेते हैं और आगे का जो process से वो आपको दिखाते हैं तो दोस्तो देख सकते हैं amended मेरा registration successfully complete हो गया है देख सकते हैं हम complete कर ली है third step अब हम fourth step complete करना है loan agreement को review करना है और इसके बाद loan agreement sign करना है तो चैले हम review now बटन पे click करते हैं अब देख सकते हैं मेरा loan details यहाँ पे आ गया है तो इस loan details में आपका loan का complete detail रहेगा कितना amount का loan ले रहे हैं कितना processing fees और taxes देने होंगे आपको amount कितना आपकी bank account में credit होगा loan term कितने time के लिए है monthly EMI, first EMI date, interest rate तो सब कुछ चेक करेंगे तो continue बटन पे click करेंगे अब आपके समने loan agreement सो हो जाएगा तो आप loan agreement को भी अच्छे से read कर लेंगे इसके बाद आप sign agreement पे click करेंगे आपके mobile पे OTP जाएगा उस OTP को flip करेंगे then verify now पे click करके loan agreement को verify कर लेंगे तो चलिए मैं loan agreement को verify कर लेता हूँ अब दोस्तो देख सकते हैं loan agreement को sign कर ली है अब दोस्तो देख सकते हैं सभी step मेरा complete हो गया है अब दोस्तो जैसे आप loan agreement को sign कर लेंगे successfully आपका loan amount आपके bank account में transfer कर दिया जाएगा देख सकते हैं मेरा money transfer status अभी in progress हो रहा तो दोस्तो loan amount कभी कभी आपके bank account में साथ के साथ credit हो जाता है और कभी कभी कुछ time भी लग जाता है तो अगर आपके bank account में साथ के साथ आपका loan amount credit नहीं होता है तो आपको tension नहीं लेना है आपको एक दिन का wait करना है देख सकते हैं आपके बताएगा है tax one business day तो एक दिन के अंदर 24 hour के अंदर आपका loan amount आपके bank में credit कर दिया जाएगा तो इस तरह किस दोस्तों आप money view app से loan apply कर सकते हैं और साथ के साथ उस पैसे को instant अपने bank में ले सकते हैं जैसा में आपको इस वीडियो में money view app से loan apply करने का जो process है वो इस वीडियो में आपको बताया है आपको वीडियो अच्छे लगी अगर आपको वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक कर दिजे चैनल पढ़ना है चैनल को सब्स्राइब कर लिजे आपके मन में कोई भी confusion है वीडियो के नीचे comment कीजे और वीडियो को आगे share जरू कीजे मिलते नेक्स्ट वीडियो में thank you